रेनू की जलन को aahilya ने दिया इंसानियत का नाम और फैसला किया कि अब यह कदम तो मुझे उठाना ही पड़ेगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूं आपका आपके अपने चैनल Hungry spirits में। Hungry spirits देख रहे हैं सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूं। ये जो दोस्ती है रेनू और aahilya के बीच में, सच में एग्जाम्पल है हम सब के लिए कि दोस्ती हो तो ऐसी हो। बचपन से चली आ रही है दोस्ती, बड़े हो गए हैं और अब जो ऐसा मुकाम है जहां पे रेनू वीक पड़ती हुई दिखाई दे रही है, वहां पे aahilya अब आई है उसका साथ देने के लिए पूरी तरह से, और उसके लिए वो ऐसा स्टैंड लेने वाली है जिसको लेके aahilya को भी कटघरे में खड़ा किया जाएगा। इनकी दोस्ती की बात करते हैं क्योंकि बहुत ही प्यारा सीन इनके बीच में हुआ और उसमें पूरी तरह से रेनू की जो फीलिंग्स थी वो सामने आ गई और उस पर रेनू के क्या क्या टेक थे, क्या क्या उसने कहा, ये सारी बातें इसमें करते हैं और अपना नजरिया भी, अपनी चर्चा भी करते हैं। चलिए शुरू करते हैं, मगर पहले वही गुजारिश, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया कर लीजिए। साथ में दोस्तों बेल आइकन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। जो मैंने कल अपनी वीडियो में कहा था रेनू को लेके, इस जलन की भी मैंने बात की थी, मैंने aahilya की भी बात की थी कि aahilya ने ये सोचा होगा कि जब इसने ही सोच लिया है कि नसीब ऐसा है तो मैं क्या कर सकती हूँ, मैं इसको आगे इसको देखती हूँ क्या होता है, ऐसा ही कुछ हमने बात की थी। तो अब जब रेनू खुद ही ये सवाल उठाती है aahilya से कि जब तुम्हारी कामयाबी होती है, सब लोग वाह वाह करते हैं, उसमें ज्यादा खुशी मिलती है कि खंडेराव की कामयाबी से ज्यादा खुशी मिलती है। तो जब अपनी aahilya जो है वो बताने जाती है तो वो उस होता है ना फ्लो में बह जाती हैं, क्योंकि वो तसव्वुर में सोचती हैं, सोच में सोचती हैं कि खंडेराव की तारीफ हो रही है, जो वो पहले देख के आई है, सब लोग बधाई दे रहे हैं, उसको अच्छा लग रहा है, उसमें वो काफी कुछ कह जाती है और रेनू की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो वहां से चली जाती है। उसको एकदम से लगता है कि मैं गलत सोच रही हूँ। तो यहाँ पे मुझे जो हमेशा से लगता आया है, जैसे aahilya ने भी कहा कि तुम इंसान हो, इंसान में हर तरह की फीलिंग्स होती हैं। और जो रेनू ने वहां पे कन्फेशन में कहा है कि मुझे बचपन में ही गौतमा बाई साहिब ने कहा था कि तुम्हारी नजर लग जाएगी aahilya को, तुम भी तो ऐसा सोच सकती हो, तुम्हारे अंदर भी तो ऐसी फीलिंग्स आ सकती हैं। तो रेनू का कहना था कि बचपन में मुझे वो बात समझ में नहीं आई थी, अब जो है वो बात मुझे लग रहा है कि उन्होंने सही कही थी। मुझे तुम्हारी इन सब जो भी तुम तब खंडेराव भी नहीं थे, तुम अकेली थी, मैं भी अकेली थी, तो चीजें अलग थी, मगर अब जब खंडेराव आ गया तो मेरे मन में भी ऐसी चीजें आती हैं जिसको वो जलन का नाम दे रही थी, मगर aahilya ने उसको वहीं पे रोक दिया और कहा कि तुम इंसान हो और इंसान के अंदर ये सारी फीलिंग्स आती हैं और अच्छा इंसान वो है जो इन फीलिंग्स को समझता है और आगे बढ़ता है, उनका गलत फायदा नहीं उठाता है, जलन में कोई गलत काम नहीं करता है।
तो ये पूरा का पूरा जो सेक्शन जो उन दोनों के बीच में हुआ, उसमें बहुत ही प्यारी दोस्ती सामने आई कि कितनी अच्छी है इनकी दोस्ती, कि एक दूसरे को कहां तक समझती हैं दोनों। रेनू को ये फीलिंग्स आना और रेनू का उसी समय इस बात को रोते रोते मानना कि मेरे अंदर ये फीलिंग्स आ रही है तुमको देख के, तुम्हारे प्यार को देख के, और aahilya को उसके ऊपर, उसी की दोस्ती के ऊपर ये कहना कि आती है, इसमें क्या बुरी बात है और मुझे माफी मांगनी चाहिए। aahilya कहती है कि मैं अपने ही उसमें भाव में बह गई, मुझे समझना चाहिए था कि मेरी सखी के साथ शुरू से इतनी नाइंसाफी होती आई है, उसको मेरी बातें सुन के कितना अलग फील होगा। तो जो रेनू के सारे के सारे सवाल थे जो वो अपने आप से बार बार शायद पूछ रही होगी, वो समय की डिमांड है दोस्तों, उम्र की जो है, उम्र का तकाजा है जो उसको समझ में आ रहा है, मगर वो अभी भी अपनी समझ को समझ नहीं पा रही है। होता ना कभी कभी हमें शब्द नहीं मिलते हैं, हमें पता तो चलता है कि हमें ये चीज चाहिए, हमें वो चीज चाहिए, मगर हमें ये नहीं पता चलता कि ये फीलिंग्स आ कहां से रही है, और ये उम्र ऐसी ही होती है, है ना। तो ये जो रेनू का जो भी चल रहा है उसको aahilya अच्छे से समझ रही है, और रेनू जो है वो aahilya की अच्छी सच्ची दोस्त है। इसका प्रमाण उसने आज ये बात बोल के दे दिया कि मेरे अंदर ये भावनाएं आ रही हैं तुमको लेके, खंडेराव के साथ जो भी होता है मुझे अच्छा नहीं लग रहा है कि मेरे अंदर ये भावनाएं आ रही हैं। और परीक्षित तो है ही अपना रोल निभाने के लिए, जिस तरह उसने रेनू को वो डॉगी दे के उन्होंने बोला कि ये है जो इसकी माँ उसको छोड़ के चली गई है, और उसके चेहरे पे एक हंसी ला दी, एक स्माइल ला दी कि तुम इसका ध्यान रखो। तो ऐसे साथी की ही रेनू को जरूरत है, क्योंकि परीक्षित अभी तक जो उनका लग रहा है, पहले लग रहा था कि शायद किसी बैड एंगल से आए हैं, मगर अब एंगल जो दूसरी तरफ घूमता लग रहा है कि शायद रेनू के लिए ही वो यहाँ पे आए हैं, कनेक्शन के लिए आए हैं। तो let's see क्या होता है। मगर फिलहाल ये जो अब aahilya ने पक्का फैसला लिया है रेनू के हक में, रेनू की भलाई में, उस फैसले में अब aahilya पीछे नहीं हटेगी, क्योंकि उसने ये जान लिया है कि जब छोटी थी मैं, जब मैं ये सब देखती थी, करती थी इसके लिए, रेनू के लिए, तब मुझे रोकने वाले बहुत सारे लोग थे और मैं रुक भी जाती थी, कभी कभी नहीं भी रुकती थी, वो सब चीजें थी। मगर तब मैंने सोचा था कि मैं बड़ी होके ये काम जरूर करूंगी, और अब मैं बड़ी हो गई हूँ और अब मुझे ये काम करना ही करना है। तो रेनू की नसीब का अब उसको मिलने वाला है, उसकी खुशियां वापस लौटने वाली हैं। स्ट्रगल बहुत रहेगी मगर मिलेगा जरूर। क्या कहते हो आप, खुश हो? कमेंट कीजिएगा। देखते रहिए channel Hungry Spirits. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.